अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपके? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। और आज आप लोगों के साथ बिल्कुल नेचुरल सा एक लुक है और जिसमें smudge proof लाइनर की टेक्निक आप लोगों को सिखाई जा रही है। ख़ास तौर पे आज हम बिगनर्स के लिए आई शेडो को ब्लेंडिंग का मेथड जो है वो बताने वाले हैं, ठीक है। यानी आप कितना भी मैस क्रिएट कर लो, लेकिन आपकी ब्लेंडिंग आपके आई मेकअप लुक को बहुत खूबसूरत बना सकती है। इस चीज़ का प्रूफ आपको आज हम देने वाले हैं। अभी जो मैं कलर शेडो अप्लाई कर रही हूँ, मैंने कोई बेस फेस के ऊपर नहीं बनाया है, जस्ट मैंने एक कलर उठाया है ब्राउन, डार्क ब्राउन कलर, और उस डार्क ब्राउन कलर को मैंने फिंगर की हेल्प से जो है पूरी आई के ऊपर भी अप्लाई कर लिया है, ठीक है। और आंखों के नीचे भी मैं इस तरह से जो है ना वो अप्लाई कर रही हूँ, जस्ट फिंगर की हेल्प से मैं अप्लाई कर रही हूँ। और पिगमेंट और मज़ीद इन्हेंस करने के लिए मैंने थोड़ा सा माइसलर वाटर को फिंगर पे लिए और अब मैं अगेन इस कलर को जो है ना अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपके पास कोई कलर का पिगमेंट नहीं आता है तो आप माइसलर वाटर को यूज़ कर सकते हो, या फिर हल्का सा अगर आप पहले बेस बना लोगे फिर भी आपका पिगमेंट ज़्यादा अच्छा आ रहा होता है। मैंने डायरेक्ट कलर को अप्लाई किया है यहाँ पे, इसलिए मैं माइसलर वाटर ही की हेल्प से जो है ना पिगमेंट ज़्यादा इन्हेंस करने की कोशिश कर रही हूँ। और ये मैंने अब आईब्रोज़ के ऊपर भी डार्क ब्राउन कलर, सेम जो कलर है उसको आईब्रो के ऊपर भी इस तरह से जो है वो अप्लाई कर लिया हुआ है। अब इसको आप ब्लेंड किस तरह से करोगे कि बिल्कुल नेचुरल लुक किस तरह से आएगा, क्योंकि हम अभी नेचुरल लुक की तरफ आने वाले हैं। बिल्कुल लाइट ब्राउन सा कलर आजकल काफ़ी ट्रेंडी भी है, तो किस तरह से आपने अब कंसीलर अपना लेना है, जस्ट कंसीलर और ब्राउन कलर के कम्बिनेशन के साथ एक आप बहुत ही खूबसूरत सा लुक अचीव करने वाले हो। वीडियो को लास्ट तक देखा करें, बहुत सारी टेक्निक्स होती हैं जो आपको बतानी होती है और आप जब वीडियो को आ, स्किप कर देते हो या आगे करके देखते हो तो फिर बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो आप लोग सीख नहीं पाते हो, ठीक है। अब आपको देख लें कि हमने कोई आईब्रो फिलर को यूज़ नहीं किया है, कंसीलर की मदद से हम अपनी आईब्रोज़ को शेप दे रहे हैं और क्योंकि हमने फिंगर की मदद से बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड करके हुए ब्राउन कलर को आईब्रोज़ पे यूज़ किया है तो कितनी अच्छी सी इनकी स्मूथ आईब्रोज़ की ब्लेंडिंग हुई है, ठीक है। और आप कंसीलर अगर आपको अप्लाई करना आता है, शेप बनानी आती है तो आपने कंसीलर लेना है, लाइनर वाले ब्रश से ही बेशक आप इसको अप्लाई कर लें और उसके बाद फ्लैट ब्रश की मदद से नीचे की तरफ स्प्रेड करके इसको ब्लेंड करना है, ठीक है। इस तरह से आपकी स्प्रेडिंग होनी चाहिए कि आप ऊपर जो आपका कलर मतलब आई ब्रोस इतनी अच्छी सी जो है नीट सी बनी हुई है, वहाँ पर आपका कंसीलर लग के अगेन ख़राब नहीं हो जाए। लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिगिनर लेवल पर अगर आपका थोड़ा बहुत आ, मतलब ख़राब हो भी जाता है तो आप, आप इसको क्लियर बाद में आ, मतलब दोबारा से लगा के कर सकते हो ब्राउन कलर। अच्छा, ये मैंने गाइडलाइन बनाई है कि मुझे इस गाइडलाइन के अंदर जो है ना मतलब ब्लेंडिंग नहीं करनी, अभी मुझे इससे बाहर बाहर रहते हुए ही ब्लेंडिंग जो है वो करनी है। ब्लेंडिंग का बेसिकली मैं आपको बता रही हूँ कि आप अपनी कंसीलर की मदद से अगर डार्क शेड, कभी कभार ऐसा होता है कि आप बहुत ब्लैक कलर के शेडोज़ अप्लाई कर लेते हो और वो बाहर तक फैल जाते हैं, तो उनको भी आप इस तरह से कवर कर सकते हो। बल्कि मैं आपको एक ब्लैक कलर के साथ और कंसीलर के साथ भी इंशाल्लाह बहुत जल्द मेकअप करके दिखाऊंगी अगर आप कमेंट करोगे कि ब्लैक कलर के मेकअप जो बहुत ज़्यादा बाहर की तरफ फैल जाते हैं उनको किस तरह से आप जो है वो बिल्कुल नेचुरल लुक में ला सकते हो और उनको कवर कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखें कि हम कंसीलर ही की हेल्प से बाहर वाला जितना हिस्सा था वहाँ पर हम लोगों ने अपने कंसीलर को फैला लिया हुआ है और अब इसके बाद आप अपने कोई भी फ्लफ़ी ब्रश की मदद से इसको और अच्छे तरीके से ब्लेंड कर सकते हो, क्योंकि ब्लेंडिंग के लिए आपके पास आगे से जो राउंड वाला ब्रश होता है उसकी ज़्यादा ज़रूरत होती है। जो थोड़ा स्ट्रेट ब्रश होता है उसके साथ आपकी ब्लेंडिंग उतनी अच्छी नहीं होती, जो आगे से राउंड होता है उसके साथ आपकी ब्लेंडिंग ज़्यादा खूबसूरत हो रही होती है, ठीक है। अब आप देखें कि आपका कितना अच्छा सा यहाँ पे ब्लेंड हो गया हुआ है कलर कंसीलर के साथ आपका ब्राउन कलर मिक्स करके और लाइट सा ब्राउन शेड बहुत खूबसूरत सा एक नेचुरल सा नज़र आ रहा है। अब मैं अपने कंसीलर पे थोड़ा थोड़ा कलर कंसीलर अप्लाई करती जाऊँगी अपने ब्रश पे, ठीक है, और उसके साथ ही मैं पूरी आई को ब्लेंड करने वाली हूँ। आप देखते जाइए कि आपका ये कितना खूबसूरत सा और एक खूबसूरत सा लुक आपको अचीव हो जाएगा, ठीक है। बहुत सारे लोग हैं कि जिनको कलर्स की ब्लेंडिंग करने में प्रॉब्लम होती है, तो इस तरह के वीडियोस के थ्रू वो अच्छे तरीके से सीख सकते हैं कि अगर आपका मेकअप ख़राब भी हो जाता है तो जस्ट एक ब्रश के एंगल से आप उस मेकअप को करेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। अगेन मैंने थोड़ा सा कंसीलर लिया है और लिड पर भी अप्लाई कर लिया हुआ है। अभी इतना नेचुरल ब्राउन सा कलर हमारी आई लिड पे नज़र आना शुरू हो जाएगा कि जो नेचुरली तौर पर अगर डे टाइम में आप कहीं भी जा रहे हो तो ये कलर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा ब्राउन। और हमारा जो कंसीलर था लाइट फेयर कलर का मैंने कंसीलर लिया हुआ था, ठीक है, उसको मैंने दोनों को मिक्स किया है। तो आप अब देखें कितना प्यारा सा कलर आ गया हुआ है। और आइज़ के नीचे क्योंकि मैंने अभी तक बेस नहीं बनाया तो मैं अगेन यहाँ पे कंसीलर अप्लाई करूँगी अपने ब्रश से हल्का सा इसको जो है वो ब्लेंड करके और उसके बाद अपने ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको भी मैं ब्लेंड कर दूंगी। अब यहाँ पर ये चीज़ तो साबित होती है कि अगर आपके ब्रशेज़ के एंगल सही हैं और आपको परफेक्टली तरीके से आइडिया है कि आपका ब्रश कहाँ कहाँ यूज़ होना है, कौन सी जगह पर आपने यूज़ करना है, कौन सी जगह नहीं करना है, तो आप अपना पूरा मेकअप अच्छे से तरीके से ब्लेंड कर सकते हो। अब देखें आइज़ के नीचे भी हम लोगों ने बिल्कुल नीट कर लिया हुआ है, ठीक है। अगर ज़्यादा रफ था उसको हमने एक एक स्पंज की मदद से क्लीन कर लिया हुआ था, ठीक है। और अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा पाउडर और थोड़ा सा कंसीलर को ब्लेंड करके और अपनी बेस को परफेक्ट तरीके से बना लूँगी। अब मैं थोड़ा सा गोल्डन शेड है जिसे मैं एज अ हाईलाइटर यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ इस तरह से, और इनर कॉर्नर पर भी हल्का सा गोल्डन शेड को मैं हाईलाइटर के तौर पर यूज़ करने वाली हूँ, ठीक है। और अभी मैं जो smudge proof liner यहाँ पर अप्लाई करूँगी उस लुक के बाद हमारा आई लुक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखने वाला है। तो हमने थोड़ा सा कलर जो है वो इनर कॉर्नर पर भी अप्लाई कर लेना है। सेम पेंसिल ब्रश की मदद से ही मैं यहाँ पर इनर कॉर्नर पर जस्ट हल्का सा इस तरह से जो है वो हाईलाइटर अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। लिड के ऊपर आप चाहें तो बिल्कुल लाइट सा पीच ब्राउन शेड जो है वो उसका हल्का सा रिफ्लेक्शन आप ऐड कर सकते हो। अदरवाइज़ वैसे भी बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि ये हमारा क्रीमी और कलर मिक्स हुआ था तो थोड़ा पाउडरी कलर लगाना ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ब्लैक कलर लिया है अब वाटरी वाटर केक लाइनर, और हमने आँख को हल्का सा ऊपर से खींच लेना है और लैश लाइन के बिल्कुल साथ साथ आपने एक स्ट्रेट ब्रश की मदद से इस तरह से अप्लाई कर लेना है, ठीक है। ये क्रायोलान का ब्रश है जिससे आप अक्सर लिप शेप के लिए यूज़ कर रहे होते हो, ठीक है। ये वही ब्रश के साथ ही मैं अप्लाई कर रही हूँ। ये बहुत छोटा सा ब्रश है, जो छोटे ब्रशेज़ होते हैं वो जल्दी से हमारी चीज़ को मतलब आइज़ की लाइनर वगैरह को ब्लेंड करने में आसान रहते हैं, ठीक है। अब जस्ट हमने थोड़ा सा कलर लिया है और उसे आपने ज़्यादा ब्लेंड करना है कि वो बिल्कुल, अगर ज़्यादा कलर आप उठाएंगे, जैसे पिगमेंट ज़्यादा उठा लेंगे तो वो फैलता जाएगा, ड्राई नहीं होगा और फिर आपकी पूरी आई पे वो लुक अचीव नहीं होगा। इसलिए जितना हो सके थोड़ा सा प्रोडक्ट लगाएं और उसको ब्लेंड करें। अब मैंने ब्लैक ब्लैक कलर का पाउडर आई शेडो लिया है और उसको मैंने इसी के ऊपर ही सेम एक से एक डिफरेंट जो फ्लफ़ी ब्रश होता है, ये थोड़ा फ्लैट है, इस ब्रश की मदद से मैं यूज़ कर रही हूँ। I think ये काशिश ब्रांड का ब्रश है, ठीक है। और ये देखें जी, अब हमारा लाइनर कितना प्यारा सा हमें बिल्कुल smudge proof liner यहाँ पर अचीव हो चुका है। बिल्कुल नेचुरल न्यूड पिंक सा यहाँ पे मेकअप है, पीच पिंक सा यहाँ पे मेकअप हमें अचीव हो चुका है। अच्छे से अब आपने मस्कारा अप्लाई करना है। मस्कारा लगाने के बाद लैशेज़ की कोई नीड नहीं है क्योंकि ये बिल्कुल नेचुरल मेकअप है जिसे आप रूटीन में भी कर सकते हो, कोई इतना प्रॉब्लम नहीं है। छोटे मोटे फंक्शन में आप आसानी से इस लुक को अचीव कर सकते हो। आप यकीन करें कि इस तरह के डिफरेंट स्टाइल के जो मेकअप्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब खूबसूरत लग रहे होते हैं, ठीक है। आपने बहुत सारे ग्लिटर्स जो है वो देखे हुए हैं, शिमर्स देखे हुए हैं, कलरफुल मेकअप्स देखे हुए हैं, लेकिन इस स्टाइल के मेकअप में इंसान वाकई ही बहुत डिफरेंट और यूनिक लग रहा होता है, ठीक है। तो ज़रूर आपने इस मेकअप को ट्राई करना है। ब्लेंडिंग का मेथड भी मैंने आपको अच्छे से बता दिया है, ठीक है। और ये अगेन मैं हल्का सा हाइलाइटर यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ और आप आपने बताना है कि हमारा आज का वीडियो कैसा लगा है। बहुत ज़्यादा दिमाग लगा के तो new new techniques, new new tricks आप लोगों के लिए ढूंढती रहती हूँ, तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, आगे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर किया करें। इसके साथ ही इजाज़त दें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।